सभी स्टूडेंट्स को नमस्कार। बेटा सबसे पहले तो मैं आपको बता दूं कि इस वीडियो के माध्यम से हम लोग डिस्कस करेंगे बीए पार्ट सेकंड के Psychology के पेपर के ऊपर, पेपर वन के ऊपर पहले। अ, जो सेकंड पेपर है इसको भी आज ही अपलोड कर दूंगा, तो आप लोग परेशान नहीं हो। और, अ, आप लोग टेलीग्राम पे देख लें, व्हाट्सएप के ग्रुप पर देख लें। ये बहुत अच्छा पेपर है जिसमें, अ, सेवेंटी फाइव में से सेवेंटी फाइव नंबर लाए जा सकते हैं। ये इतना बढ़िया पेपर है और अड़तीस नंबर का आपको अटेम्प्ट करना है। पहले मैं पिछले साल के पेपर को थोड़ा सा आप लोगों के साथ शेयर कर देता हूँ। स्टैटिस्टिक्स इन Psychology, मनोविज्ञान में सांख्यिकी, और इसमें से आपको थर्टी एट का करना है। एक एक नंबर वाले क्वेश्चन बहुत सिंपल आते हैं, परिभाषा के टाइप में आते हैं। आप देख लीजिए, सांख्यिकी है, इसके महत्व है, मध्यमान है, मध्यक के उपयोग है, विचलनता है, स्टैंडर्ड डेविएशन है, देन सहसंबंध के, अ, की जो विधि है, फिर सहसंबंध की सीमा क्या है, अ, इस तरीके के क्वेश्चंस हैं। और इसके बाद आप देख पा रहे हो कि नल हाइपोथेसिस क्या है, अ, टी परीक्षण को परिभाषित कीजिए। तो इस तरीके के क्वेश्चन जो है आते हैं और आप चाहो किसी भी सेक्शन से कर सकते हो। ये तो आप, पैटर्न तो आप सबको पता है ही है। और आप देखिए कि जो यूनिट वन है, यहाँ से आप यदि पूरी यूनिट को करते हो तो एक क्वेश्चन थ्योरी का है, बाकी न्यूमेरिकल। और चौथे और पांचवें क्वेश्चन को यदि आप देखोगे तो, अ, मीडियन, मीन और बहुलक दो चीज़ें पूछी है। आप क्वेश्चंस को देख सकते हो, क्लास इंटरवल और इसके बाद यहाँ पर बहुलक पूछा गया है। अ, थोड़ा सा और नीचे हम लोग चले तो जो फो-, थर्ड यूनिट है, अ, वहाँ पर, अ, क्वेश्चन नंबर पाँच में दिए गए आंकड़ों से चतुर्थक विचलन का मान। अब यहाँ पर एग्जामिनर ने काफ़ी आलस किया है और क्वेश्चन को टाइप करने के बजाय क्वेश्चन नंबर, अम, उन्हीं क्वेश्चंस में से जो है स्टैंडर्ड डेविएशन और, अ, क्वार्टाइल डेविएशन निकालने की बात की है। अमूमन ऐसा होता नहीं है, बट ठीक है, अ, depend on, a, person to person. सहसंबंध का जो क्वेश्चन है वो थ्योरी का भी पूछा है और सहसंबंध का क्वेश्चन जो है, अ, न्यूमेरिकल भी पूछा है। इस पर मेरा लास्ट ईयर आया है और यहाँ आप हाइपोथेसिस के ऊपर एक नोट पूछ लिया है, देन काईबर्ग परीक्षण पूछ लिया। और इधर आप देखोगे तो सी सेक्शन में, अ, जो लिमिटेशंस होती हैं, अ, जो रेंज होती है उसकी लाभ हानि है। और उसके बाद प्रश्न संख्या फोर में दिए गए आवृत्ति वितरण से ही हिस्टोग्राम और बहुभुज पूछ लिया है। तो ये इस, इस प्रकार के क्वेश्चंस को थोड़ा ढंग से रीड करें आप लोग। और सहसंबंध और उसके प्रकार और मध्यमान की त्रुटि, ये क्वेश्चन तो आपके लास्ट ईयर के हैं, आप अथवा वाले दोनों क्वेश्चन कर सकते हो। और ये कोई पेपर बाकी ऐसा है जहाँ से आप लोग पूरे जो मार्क्स हैं वो ला सकते हो, एक भी नंबर आपका नहीं कटेगा। अ, अब हम लोग इम्पोर्टेंट क्वेश्चन के ऊपर चर्चा करते हैं। ये तो पिछले साल का पेपर हो गया, शायद आप लोगों के पास ये नहीं होगा, इसलिए, अ, अ, मेरा प्रयास था कि मैं आप लोगों के साथ इसको डिस्कस करूं।
आ, ये देखिए आप लोग, ये स्टैटिस्टिक्स इन Psychology, और जो इंग्लिश मीडियम वाले बच्चे हैं उनके लिए भी और हिंदी मीडियम वाले बच्चे हैं उनके लिए भी, मैं दोनों बच्चों के लिए बताऊंगा यहाँ पर। आप कहीं से भी कर सकते हो। प्रैक्टिकल इसमें पचास नंबर का होता है और फाइल जमा होती है, तो आप निधि मैम से पूछेंगे, जब ये पेपर होगा उस दिन पूछ के आओ आप निधि निधि मैम से कि कब होंगे प्रैक्टिकल, और चैनल पर जुड़े रहोगे तो मैं भी आपको सूचित कर दूंगा। देखिए पहला क्वेश्चन जो है यहाँ पर, आप यहाँ से देख लीजिए। पहला क्वेश्चन देखिए, यदि आपकी मैथमेटिक्स अच्छी नहीं है तो इस वाली यूनिट को यहाँ से पढ़ लीजिए कि सांख्यिकी की प्रकृति, परिभाषा और उसकी महत्व क्या है। तो पहला क्वेश्चन तो यहाँ से बन जाएगा कि nature and importance of statistics, तो पहला क्वेश्चन बन गया। एक क्वेश्चन यहाँ से आपको टेबुलेशन ऑफ डाटा यानी जो सारणीयन होता है ये ज़रूर पढ़िए आप लोग, सारणीयन क्या है, टेबुलेशन ऑफ द डाटा और फ्रीक्वेंसी डिस्ट्रीब्यूशन यानी आवृत्ति वितरण। एक क्वेश्चन यहाँ से आपको हंड्रेड परसेंट मिल जाएगा। हाँ, इसके बाद हम लोग यदि बात करें तो जो ऊपर का सेक्शन है ना, ये बहुत इजी सेक्शन है, measurement of central tendency value यानी केंद्रीय प्रवृत्ति मूल्य और उनका मापन एक प्रकार से। तो समांतर माध्य, मध्यिका और बहुलक को आप लोग निकालना सीख लोगे तो एक क्वेश्चन पंद्रह नंबर में यहाँ से आपको मिल जाएगा। बढ़िया क्वेश्चन बनता है और अच्छा क्वेश्चन यहाँ से बनता है। एक क्वेश्चन मुझे ऐसा लगता है कि आप लोग जो है ogive smoothing of the frequency curve देख लीजिए, यदि आपको आता हो तो ओजाइव कर्व ज़रूर देख लीजिए आप लोग। एक वार डायग्राम को आप लोग देख सकते हो। ये वाली यूनिट मुझे सबसे अच्छी लगती है, सिंपल है यूनिट थर्ड। आप स्टैंडर्ड डेविएशन, क्वार्टाइल डेविएशन और मीन डेविएशन, इसको एमडी भी बोलते हैं, तो इसको लेकर के कंफ्यूज नहीं हो। इसके जो नॉर्मल क्वेश्चन है वो आप लोग कर लोगे तो यहाँ से भी जो है आपका मैटर मिल जाएगा। अब आपको देखना यह है कि आप न्यूमेरिकल करना पसंद करते हो या फिर थ्योरेटिकल। तो मेरा ये मानना है कि न्यूमेरिकल में आप मीन मोड मीडियन सीख लीजिए, समांतर माध्य, समांतर माध्य, मध्यिका, बहुलक और प्रमाप विचलन, और इसके अलावा रैंक कॉरिलेशन, रैंक कॉरिलेशन और कार्ल पियर्सन का कोएफिशिएंट। यदि ये पांच टॉपिक आप लोग कर लेते हो तो मेरे सामने ये पेपर आपका पूरा हो जाएगा। देखते हैं कि इसमें से मिलते कितने हैं। स्टैंडर्ड डेविएशन को आप लोग बहुत अच्छे से पढ़ के जाएं और क्वार्टाइल डेविएशन को भी पढ़ सकते हैं। क्वार्टाइल डेविएशन का क्वेश्चन बहुत आसान होता है। कॉरिलेशन यानी क्वार्टाइल डेविएशन, इसको प्रमाप विचलन बोलते हैं बेटा, इसलिए परेशान नहीं हो, और इसको चतुर्थक विचलन बोलते हैं। आ, इसके बाद हम लोग बात करें तो यहाँ से आपको सहसंबंध के प्रकार और इसको ज्ञात करने की विधियाँ आपको याद होनी चाहिए, और इसके अलावा रैंक कॉरिलेशन, रैंक कॉरिलेशन में आपको स्पेयरमैन का रैंक कॉरिलेशन और पियर्सन का जो कॉरिलेशन है वो, यानी दो आपको याद करने हैं, लेकिन रैंक कॉरिलेशन पिछले साल आया हुआ है तो इसको थोड़ा सा देख लें। और मेरा ये मानना है कि नीचे वाली जो मेजरमेंट ऑफ सिग्निफिकेंस यानी टी टेस्ट, काई स्क्वायर और जो दूसरी चीज़ें हैं इनको you can leave it leave it. इस यूनिट को आप चाहो तो मत पढ़ो, कोई ख़ास बात नहीं है। ऊपर की चार यूनिट में से आपका पेपर पूरा हो जाएगा और बहुत बढ़िया पेपर है, अच्छे नंबर आएंगे। प्रैक्टिकल और फाइल के बारे में आप लोग निधि मैम से पूछ लीजिएगा, वो आपको बहुत अच्छे से बता देगी। सेकंड पेपर के लिए आप लोगों को, आप चाहोगे तो मैं आज ही डाल दूंगा इसको, लेकिन मैं चाहता हूं कि आप लोग थोड़ा सा वेट करें और उसके बाद इसको देखें। काफ़ी बढ़िया ये पेपर है, इसमें बहुत अच्छे नंबर लाए जा सकते हैं बेटा। यदि कहीं किसी पर्टिकुलर टॉपिक में प्रॉब्लम आती है तो आप लोग मेरे से भी पूछ सकते हो। Thank you so much.